नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर सुरभि सोलंकी। जो कपल्स इस वजह से कंसीव नहीं कर पा रहे हैं कि वो फ्रीक्वेंटली सेक्स नहीं कर पाते क्योंकि वाइफ को काफ़ी पेन होता है सेक्स के दौरान, जिसकी वजह से वो हस्बैंड को अलाउ नहीं करती हैं सेक्स करने के लिए। एक पेशेंट थे, ये जो कपल था ये कंसीव नहीं कर पा रहा था because wife को काफ़ी पेन होता था, जिसकी वजह से वो वीक में हार्डली दो बार सेक्स कर पाते थे। अगर आप इतने इनफ्रीक्वेंटली सेक्स करेंगे तो बिल्कुल आपके प्रेगनेंसी के चांसेस तो बहुत ही कम हो जाएंगे। अगर आपके वाइफ के ड्राइनेस रहती है Vagina में तो सेक्स पेनफुल ही होगा, पेनिट्रेशन पेनफुल ही होगा। और इसके कुछ कारण हो सकते हैं ड्राइनेस रहने के। एक तो ये कारण हो सकता है कि आप फोर प्ले को अच्छा टाइम नहीं देते हैं। अगर आप ठीक से फोर प्ले करते हैं तो जनरली लुब्रिकेशन अपने आप ही नेचुरल लुब्रिकेशन हो जाएगा Vagina में वाइफ के और उन्हें इतनी दिक्कत नहीं आएगी सेक्स करने में। दूसरा कारण ये हो सकता है कि आपकी वाइफ को कोई परेशानी है इमोशनल लेवल पे या कोई स्ट्रेस है जिसकी वजह से वो सेक्स नहीं करना चाहती। तो be nice to your wives. अगर आपको अच्छा सेक्स चाहिए बेड पे तो ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर रहता है कि अगर if she is not happy she will not be able to cooperate with you in the bed. तो आपको इस चीज़ का भी ज़रूर ध्यान रखना है। तीसरी चीज़, this couple was using lubricant के तौर पे कोकोनट ऑयल। सो दिस, ये बिल्कुल मुझे उनको मना करना पड़ा। आप भी अगर प्रेगनेंसी चाहते हैं और आप लुब्रिकेशन के तौर पे तेल यूज़ कर, कर रहे हैं तो बिल्कुल स्टॉप कर दीजिए इसको, तेल बिल्कुल नहीं यूज़ करना है और ना ही कोई भी ऐसा लुब्रिकेंट यूज़ करना है जो कि आपके स्पर्म्स के लिए, मेल के स्पर्म्स के लिए फ्रेंडली जो नहीं है और उसको अफेक्ट कर सकता है, ऐसी कोई भी चीज़ यूज़ नहीं करनी है। दूसरा इस केस में ये था कि they were using delay gel also, the husband was using delay gel. Delay gel क्या होता है? ये एक तरीके का जेल होता है जो मेल्स जनरली यूज़ करते हैं अपना इजैक्यूलेशन का टाइम डिले करने के लिए, ताकि देर से इजैक्यूलेशन हो और ज़्यादा टाइम उनको सेक्स करने के लिए मिल सके। ये जेल अगर आपको प्रेगनेंसी चाहिए तो आप बिल्कुल मत यूज़ करिए, आज ही बंद कर दीजिए इसको यूज़ करना। इसको अगर आप यूज़ करेंगे तो आपके स्पर्म्स पे बैड इफेक्ट हो सकता है और आपकी प्रेगनेंसी तो फिर होगी नहीं। तो बिल्कुल इस टाइप का जेल आपको नहीं यूज़ करना है। और अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है लुब्रिकेंट यूज़ करना तो मार्केट में आजकल स्पर्म फ्रेंडली लुब्रिकेंट्स आते हैं और आप उन लुब्रिकेंट्स को यूज़ कर सकते हैं जिनको कि फर्टिलिटी लुब्रिकेंट्स कहते हैं। अब दूसरी चीज़ ये कि हर बार ड्राइनेस ही कारण नहीं होती है पेन होने का। कई बार वाइफ के यूट्रस में कोई प्रॉब्लम हो सकती है, आ, उसके पेल्विक एरिया में जो ऑर्गन्स हैं, रेक्टम में कोई प्रॉब्लम हो सकती है। तो ऐसे केसेस में आपको जो ओरिजिनल कॉज है उसको ट्रीट करना पड़ेगा, अदरवाइज सेक्स उनके लिए पेनफुल रहेगा, जो कि बहुत बुरी बात है। और ऐसे में अपनी वाइफ को पेन देना सेक्स के दौरान तो बिल्कुल सही बात नहीं है। If she needs treatment तो आपको पहले उन्हें ट्रीटमेंट दिलाना चाहिए। तो कैसे पता चलेगा कि यूट्रस में कोई प्रॉब्लम है या अंदर पेल्विक एरिया में कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से उन्हें सेक्स के दौरान पेन होता है, ना कि ड्राई। क्योंकि देखिए क्या होगा कि इस चीज़ के साथ ड्राइनेस अपने आप एसोसिएट ऐसे हो सकती है कि मान लीजिए आपकी वाइफ के फॉर एग्जांपल फाइब्रॉइड्स हैं यूट्रस में और उसकी वजह से उन्हें पेनिट्रेशन के दौरान पेन होता है। तो अब जब उन्हें पता है कि मुझे पेनिट्रेशन के दौरान पेन होता ही है तो वो अपने आप उनके Vagina में ल्यूब्रिकेशन नहीं होगा सेक्स के दौरान और ड्राइनेस अपने आप ऐड ऑन हो जाएगी आपकी प्रॉब्लम के साथ। तो ऐसे केसेस में भी जहाँ उन्हें पता है पहले से कि वो पेन के साथ एसोसिएट करती हैं सेक्स को, तो वो बिल्कुल आपको वहाँ पे ड्राइनेस उनके नेचुरली ही रहेगी, लेकिन जो ओरिजिनल कॉज होगा ड्राइनेस का वो पेन होगा जो कि फाइब्रॉइड्स की वजह से है यूट्रस में। अगर वो फाइब्रॉइड्स का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है और धीरे धीरे उन्हें एहसास होता है कि नहीं सेक्स प्लेजरेबल है, सेक्स के दौरान मुझे पेन नहीं होता है, तो वो ड्राइनेस अपने आप ही ठीक हो जाएगी और आपको कोई आर्टिफिशियल ल्यूब्रिकेंट यूज़ करने की ज़रूरत वहाँ पे नहीं होगी। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि अगर पेन रह रहा है तो आप एक पेल्विक अल्ट्रासाउंड वाइफ का ज़रूर करवाइए। पेल्विक अल्ट्रासाउंड में क्या होता है कि वाइफ के जो यूट्रस हो, होता है, क्योंकि जो पेट का निचला हिस्सा होता है उसको पेल्विस बोलते हैं, तो वहाँ का आपको उस एरिया का अल्ट्रासाउंड कराना है। कई बार आपको अल्ट्रासाउंड में डायग्नोसिस मिल जाएगी कि किस वजह से वाइफ को पेन हो रहा है, कोई लीजन तो नहीं है, कोई घाव तो नहीं है, कोई फाइब्रॉइड तो नहीं है। कई बार एंडोमेट्रियोसिस नाम की एक बीमारी होती है जिसकी वजह से कि पेन होता है वाइफ को सेक्स के दौरान, तो यूट्रस से रिलेटेड कोई समस्या, कोई बीमारी तो नहीं है। एडिनोमायोसिस नाम की एक बीमारी होती है, उसमें भी पेन होता है वाइफ को सेक्स के दौरान। तो ये चीज़ें एक्सक्लूड करनी पड़ेगी। और अगर यूट्रस में फाइब्रॉइड्स या एडिनोमायोसिस या एंडोमेट्रियोसिस ऐसी बीमारियों की वजह से पेन हो रहा है वाइफ को, तो पहले इनका इलाज कराना ज़रूरी है, तभी आप एक नॉर्मल सेक्स जो है वो एक्सपीरियंस कर पाएंगे husband wife as a couple, और तभी आपका बेबी का सपना भी पूरा हो पाएगा। लास्ट में एक और पॉइंट हम टच कर लेते हैं। कई बार क्या होता है कि नई नई शादी में जो फर्स्ट टाइम सेक्स होता है उस दौरान वाइफ को, क्योंकि फर्स्ट पेनिट्रेशन में पेन बहुत होता है, तो वो मना कर देती हैं सेक्स के लिए और अलाउ नहीं करती हैं। तो सबसे पहली चीज़ इसमें जानकारी का अभाव हो सकता है कि अगर उन्हें लगता है कि सेक्स के दौरान, पेनिट्रेशन के दौरान पहले ही पेन से वो डर जाती हैं तो वहाँ अलाउ नहीं करेगी। तो अगर उनको ये जानकारी हो कि ये जो पेन होता है ये केवल फर्स्ट टाइम सेक्स में ही होता है और ये जनरली जब हाइमन रप्चर हो जाती है उसके बाद फिर दोबारा जब भी आप सेक्स करते हैं तो ये इस तरीके का पेन दोबारा नहीं होता है। दूसरा तरीका इस पेन को कम करने का ये है कि आप एक तो सबसे पहले हस्बैंड वाइफ के बीच में एक अच्छी इमोशनल बॉन्डिंग होनी चाहिए। हस्बैंड को जल्दी नहीं मचानी चाहिए सेक्स करने के लिए, पहले अपने वाइफ के साथ एक आप इमोशनल बॉन्ड बनाने की कोशिश करिए, एक फ्रेंडली रिलेशनशिप बनाने की कोशिश करिए और उसके बाद आप वाइफ के भी प्रॉब्लम्स को समझते हुए सेक्स के साथ प्रोसीड कीजिए, उन्हें अपनी फीलिंग्स बताइए, अपनी नीड बताइए और वाइफ के साथ एक कम्युनिकेशन अच्छा रखिए, तो आप बेटर सेक्स कर पाएंगे अपनी वाइफ के साथ। तो ये जो फर्स्ट टाइम का पेन होता है जनरली हाइमन की वजह से ये सेकेंड टाइम नॉर्मली नहीं होता है, ज़्यादातर नहीं होता है। तो ये प्रॉपर कम्युनिकेशन और एक अच्छी बॉन्डिंग बनाने से ये चीज़ ओवरकम हो सकती है और कोई प्रॉब्लम इसकी वजह से नहीं आएगी। होपफुली आज का वीडियो आपको कुछ यूज़फुल लगा होगा, काम का लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल पे आपको प्रेगनेंसी से रिलेटेड काफ़ी सारे यूज़फुल वीडियोस मिलेंगे, तो सब्सक्रिप्शन बटन के साथ साथ वो नोटिफिकेशन बेल भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले प्रेगनेंसी से रिलेटेड यूज़फुल वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको टाइम से मिलते रहें और आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।